स्वागत है आपका अपने channel MGM career institute में। तो लास्ट लेक्चर में हमने IONIC EQUILIBRIUM स्टार्ट किया था स्टूडेंट्स, तो आज हम उसको आगे बढ़ाएँगे। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको हमारे डेली लाइव लेक्चर्स का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। ओके स्टूडेंट्स, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज IONIC EQUILIBRIUM में आगे का टॉपिक्स। फर्स्ट है इसमें ARHENIUS THEORY for weak electrolyte. ARHENIUS THEORY for weak electrolyte, तो जैसे कि टॉपिक में ही लिखा हुआ है कि जो ARHENIUS THEORY है वो वीक इलेक्ट्रोलाइट के लिए, तो ये स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के लिए लगेगी नहीं। तो इसमें फर्स्ट पॉइंट क्या है कि जब इलेक्ट्रिसिटी को इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन में पास किया जाता है तो जो कैटायन है वो कैथोड की तरफ, जो एनायन है वो एनोड की तरफ मूव करेंगे, ठीक है। कैटायन मतलब पॉजिटिव आयन है ना, और जो एनोड कैथोड होता है वो क्या होता है, नेगेटिव इलेक्ट्रोड। तो जो पॉजिटिव इलेक्ट्रोड होंगे वो नेगेटिव की तरफ, और जो नेगेटिव इलेक्ट्रोड होंगे, ठीक है, negative ion, anion means negative ion, और जो नेगेटिव आयन होंगे वो पॉजिटिव इलेक्ट्रोड की तरफ मूव करेंगे, ठीक है। और सेकंड पॉइंट है यहाँ पे कि जब इलेक्ट्रिसिटी इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन में कंडक्ट होती रहती है, मतलब कंडक्शन के दौरान, तो जो सॉल्यूशन होता है वो क्या होता है, न्यूट्रल। इसका मतलब होता है कि वहाँ पे जितने पॉजिटिव चार्ज डिपॉजिट हो रहे हैं उतने ही वहाँ पे नेगेटिव चार्ज भी प्रेजेंट हैं, ठीक है। Positive charge equals to negative charge, positive charge equals to negative charge वहाँ पे होता है, ठीक है। नोट पॉइंट यहाँ पे एक लिखा हुआ है कि IONIC EQUILIBRIUM जो है कि स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस में नहीं अचीव हो सकता है क्योंकि वो कम्प्लीटली डिसोसिएट हो जाते हैं, ठीक है, और जो प्रोसेस है उसको इरिवर्सिबल बना देते हैं। और इक्विलिब्रियम हमेशा किस में आता है, केवल रिवर्सिबल प्रोसेस में आता है, ठीक है। तो यहाँ पे इस नोट पॉइंट के ऊपर ये तीसरा पॉइंट लिखा हुआ है कि जो वीक इलेक्ट्रोलाइट है वो पार्शियली डिसोसिएट होते हैं, ठीक है, पार्शियली डिसोसिएट होते हैं तो एक एस्टैब्लिश हो जाता है किस किस के बीच में, dissociated part and undissociated molecules के बीच में। और इसी इक्विलिब्रियम को हम क्या बोलते हैं, IONIC EQUILIBRIUM। इसको दूसरे तरीके से भी मैं ऐसे समझा सकता हूँ। देखो स्टूडेंट्स, ये है मैंने एक एच सी एन लिया हुआ है यहाँ पे, वीक एसिड है ये, ठीक है। ये ब्रेक हुआ किसमें, H plus and C N minus ion में, ठीक है। अब यहाँ पे एच सी एन जो है वीक एसिड है, ठीक है, और यहाँ पे एच प्लस और सी एन माइनस बना, और ये जो सी एन माइनस है ना, ये इस एच सी एन का कॉन्जुगेट, ये वीक एसिड है तो स्ट्रॉन्ग बेस बना है ये, है ना। ये मैं बाद में बताऊंगा कि कैसे वीक एसिड के कॉन्जुगेट स्ट्रॉन्ग बेस बनता है, है ना। तो जो एच सी एन का कॉन्जुगेट है वो क्या है, कॉन्जुगेट स्ट्रॉन्ग बेस ये बना है। अब जो सी एन माइनस है ये स्ट्रॉन्ग है, स्ट्रॉन्ग है तो ये डोमिनेट करेगा, और डोमिनेट करेगा तो ये रिएक्शन को पीछे ले जाने की कैपेबिलिटी वापस रखता है। तो इस वजह से जब एच सी एन टूटा है तो ये रिएक्शन आगे चल रही होगी और सी एन माइनस की वजह से रिएक्शन पीछे चल रही होगी। तो जो रिएक्शन दोनों डायरेक्शन में चलती है वो क्या होती है, रिवर्सिबल रिएक्शन होती है, एंड रिवर्सिबल रिएक्शन में ही इक्विलिब्रियम अटेन होते हैं। इसलिए भी बोला गया है कि जो वीक इलेक्ट्रोलाइट है उसमें ही ओनली इलेक्ट जो इक्विलिब्रियम है वो अटेन होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे नोट पॉइंट लिखे हुए हैं तीन, वो है कि ARHENIUS THEORY जो है ये तो नेम से स्पेसिफाइड थी, वीक इलेक्ट्रोलाइट के लिए थी। तो जो ARHENIUS THEORY है वो एप्लीकेबल नहीं है किसके लिए, strong acid and strong base के लिए, मतलब स्ट्रॉन्ग पार्ट के लिए ARHENIUS THEORY नहीं लगाई जा सकती। कुछ एक एसिडिक कंपाउंड ऐसे होते हैं जो कि ARHENIUS THEORY से एक्सप्लेन नहीं किए जा सकते, जैसे कि C O two, S O two, N O two, S O three, S O three, ये सब क्या है, एसिडिक कंपाउंड है, लेकिन हम ARHENIUS THEORY से इनको नहीं बता सकते कि ये एसिडिक है कि बेसिक है, लेकिन ये एसिडिक कंपाउंड है, ठीक है। इसी तरीके से कुछ बेसिक कंपाउंड भी होते हैं जिनको भी ARHENIUS THEORY से एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता, जैसे कि N H three, C A O, M G O, सब क्या है, बेसिक कंपाउंड है, इनको भी ARHENIUS THEORY से नहीं समझाया जा सकता। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट टॉपिक हमारा आता है यहाँ पे Ostwald dilution law for weak electrolyte. हम इस चैप्टर में लगभग सारी चीज़ें वीक इलेक्ट्रोलाइट के लिए ही पढ़ते हैं, ठीक है। तो Ostwald dilution law for weak electrolyte, तो सबसे पहला पॉइंट ही यही है, ये applicable only for weak electrolyte, weak electrolyte के लिए लगता है। तो सपोज मैं एक वीक इलेक्ट्रोलाइट लेता हूँ टी इक्वल्स टू ज़ीरो पे ए बी, जिसकी कंसंट्रेशन है कितनी, सी। अगर ये वीक इलेक्ट्रोलाइट है तो ये पार्शियली डिसोसिएट होगा ए प्लस बी माइनस में, पार्शियली डिसोसिएट होगा तो इसका कुछ पार्ट यहाँ बच जाएगा, तो ये हो जाएगा सी वन माइनस अल्फ़ा। तो स्टूडेंट्स ये कैसे आता है, अब मैं सी वन माइनस अल्फ़ा की जगह पे सपोज मैं यहाँ लिख देता हूँ सी माइनस एक्स, और यहाँ लिखूँगा मैं एक्स, और इसकी जगह पे लिखूँगा मैं एक्स। इसको मैं अलग से तुम्हें करके दिखा रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। सी माइनस एक्स और अल्फ़ा की वैल्यू क्या होती है, डिसोसिएटेड अपॉन इनिशियल, तो डिसोसिएटेड एक्स है और इनिशियल कितना है, सी है। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, यहाँ से एक्स इक्वल्स टू हो जाएगा सी अल्फ़ा। बस इस एक्स की वैल्यू को वापस यहाँ पुट किया हुआ है सब जगह पे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं पुट कर दूंगा तो ये बन जाएगा सी माइनस सी अल्फ़ा, ये बनेगा सी अल्फ़ा और ये बनेगा सी अल्फ़ा। तो इसको लिख दिया C one minus alpha, C alpha, C alpha, और ये वैल्यू वहाँ पे पुट की हुई है, ये जो मैंने बताई है यहाँ पे, ठीक है, ये वाली। तो इस तरीके से ये आया है, ठीक है। अब इस इक्विलिब्रियम के लिए मैं इक्विलिब्रियम कांस्टेंट डिफाइन करूँ के, तो वो कैसे लिखूँगा मैं, ए प्लस का कंसंट्रेशन अपॉन बी माइनस का concentration divide by A B का कंसंट्रेशन, और यहाँ पे वैल्यूज़ रख दी, तो C alpha into C alpha, C square alpha square upon C one minus alpha. एक सी से ये सी कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या, C alpha square upon one minus alpha. अब हम ये मान के चलते हैं कि वीक इलेक्ट्रोलाइट है तो ये पहले से ही क्या है, बहुत ही वीक है, पहले से ही मरियल सा है। अब इस मरियल से में से कुछ और भी चीज़ें निकालेंगे तो वो और भी छोटी होंगी। तो वन माइनस वन में से अल्फ़ा को और घटा रहे हैं तो वन तो जो है अल्फ़ा के रेस्पेक्ट में बहुत बड़ा है, है ना। तो वन माइनस अल्फ़ा को हम क्या मान के चलते हैं, ये लगभग वन है, ठीक है। तो यहाँ से वन माइनस अल्फ़ा को वन कर दिया तो के की वैल्यू सी अल्फ़ा स्क्वायर के बराबर जाएगी और अल्फ़ा इक्वल्स टू हो जाएगा रूट के अपॉन सी, ठीक है। Alpha equals to root K upon C. तो यहाँ से मैं बता बोल सकता हूँ कि जो अल्फ़ा स्क्वायर है वो प्रोपोर्शनल टू है वन अपॉन सी के and proportional to A V के, क्योंकि C proportional to one by V होता है, ठीक है। तो यहाँ से अगर मैं अल्फ़ा की वैल्यू प्रोपोर्शनलिटी में करूँ वी के तो वो जाएगा अंडर रूट we. यहाँ पे सी क्या है, कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन, we क्या है, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, और के इक्विलिब्रियम कांस्टेंट, इसको और भी बोल सकते हैं डिसोसिएशन कांस्टेंट या फिर आयनाइजेशन कांस्टेंट। इस चैप्टर में हम यही पढ़ेंगे आयनाइजेशन कांस्टेंट, ठीक है। नेक्स्ट आता है अपना Factor affecting degree of dissociation alpha को कौन कौन से फैक्टर इफेक्ट करते हैं? सबसे पहला है डाइल्यूशन। डाइल्यूशन मतलब वॉल्यूम बढ़ाना, ठीक है। विलयन को या सॉल्यूशन को क्या कर देना, डाइल्यूट कर देना, मतलब सॉल्वेंट उसमें बढ़ाते रहना, मतलब उसका वॉल्यूम बढ़ा देना। तो जो अल्फ़ा है वो डाइल्यूशन करने पर बढ़ता है, अल्फ़ा इंक्रीज विद डाइल्यूशन, क्योंकि जो देखो अभी थोड़ी देर पहले हमने देखा था कि जो अल्फ़ा आता है प्रोपोर्शनल टू रूट we, अगर मैं यहाँ वी की वैल्यू बढ़ाऊंगा तो अल्फ़ा अपने आप बढ़ जाएगा, ठीक है। तो वी बढ़ाने पर अल्फ़ा बढ़ता है। नेक्स्ट है कंसनट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन, ऑब्वियसली उल्टा हो जाएगा, अल्फ़ा डिक्रीज होगा कब, जब कंसनट्रेशन इंक्रीज होगी, क्योंकि अल्फ़ा प्रोपोर्शनल होता है वन अपॉन रूट सी। तो यहाँ पे अगर मैं कंसनट्रेशन बढ़ाऊंगा तो अल्फ़ा क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, ठीक है। ये तो बहुत सिंपल से है। नेक्स्ट है नेचर ऑफ सॉल्यूट। सॉल्यूट हमारे पास दो तरह के होते हैं, strong electrolyte and weak electrolyte. Strong electrolyte के लिए हमें पता है कि अल्फ़ा की वैल्यू कितनी होती है, hundred percent, and weak electrolyte के लिए alpha less than hundred percent होता है। हमें ये भी पता है कि पाँच परसेंट से भी वो कम मिलता है। नेक्स्ट है नेचर ऑफ सॉल्वेंट। सॉल्वेंट का नेचर, सॉल्वेंट कैसा होना चाहिए, पोलर प्रोटिक होना चाहिए और इसका डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट भी हाई होना चाहिए, तभी अल्फ़ा हाई होगा, ठीक है। और वाटर को हमने यूनिवर्सल कांस्टेंट यहाँ पे माना हुआ है, ठीक। नेक्स्ट है टेम्परेचर। टेम्परेचर में, टेम्परेचर में ऐसा है कि भाई delta H greater than zero दिया हुआ होना चाहिए, एक्सोथर्मिक एंडोथर्मिक रिएक्शन के लिए होता है ऐसा। टेम्परेचर बढ़ाने पर डिग्री ऑफ डिसोसिएशन बढ़ता है, मतलब टेम्परेचर जो है अल्फा के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। नेक्स्ट आता है common ion effect. Common ion effect तब लगाया जाता है जब हम किसी वीक इलेक्ट्रोलाइट में किसी स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट को मिला देते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ ले रखा है एच सी एन एक वीक एसिड ले रहा हुआ है, वीक इलेक्ट्रोलाइट है, और एस, एच सी एल एक स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट लिया हुआ है। एच सी एल से मुझे दो आयन मिलेंगे, H plus C L minus. तो जब मैं इसको यहाँ पे मिलाऊंगा तो एच सी एल भी यहाँ ब्रेक होगा। एच सी एल कैसे ब्रेक होगा, H plus C L minus. तो यहाँ पे ये जो एच प्लस है इसकी कंसनट्रेशन क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, है ना। एच प्लस आयन की कंसनट्रेशन बढ़ जाएगी तो ये इक्विलिब्रियम हो जाएगा डिस्टर्ब। डिस्टर्ब हो जाएगा तो हमने ली चैटलियर प्रिंसिपल पढ़ लिया है। अगर इक्विलिब्रियम डिस्टर्ब होता है तो वो बढ़ाई हुई चीज़ को कम करता है, तो एच प्लस कम करेगा तो कम करने के लिए रिएक्शन को कहाँ ले जाएगा, पीछे की तरफ, बैकवर्ड डायरेक्शन में ले जाएगा। बैकवर्ड ले जाएगा तो जो एच सी एन है उसका कंसनट्रेशन क्या हो जाएगा, इंक्रीज। और एच सी एन अगर बढ़ रहा है इसका मतलब उसका अल्फा क्या है, डिक्रीज, मतलब वो कम डिसोसिएट हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे वही बोला हुआ है कि जब एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट को एक वीक इलेक्ट्रोलाइट में ऐड किया जाता है जिस जो कि कॉमन आयन रखते हैं, तो वहाँ पे degree of ionization means alpha, degree of dissociation नहीं, अब आएगा degree of ionization means alpha weak electrolyte का वो क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है। समझ में आ गया students. Next note, common ion effect तभी लगेगा जब वीक और स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट दोनों में कोई ना कोई एक कॉमन आयन होना बहुत ज़रूरी है, एसेंशियल है, तभी कॉमन आयन इफेक्ट लग सकता है, ठीक है। नेक्स्ट इफेक्ट है सेवन्थ है अपोजिट आयन इफेक्ट।
अपोजिट आयन इफेक्ट वही स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट में वीक इलेक्ट्रोलाइट, वीक इलेक्ट्रोलाइट में स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट को मिलाएंगे, ठीक है। तो यहाँ एच सी एन लिया हुआ था, इसमें मैंने एन ओ एच मिलाया, एन ओ एच से मैंने मुझे N A plus O H minus ion मिलेगा। तो यहाँ एच सी एन था, यहाँ ओ एच था, तो ये दोनों मिलने मिल के ये क्या होते हैं, जय वैरू होते हैं, दोस्त होते हैं बहुत पक्के, ये दोनों मिल के क्या बना लेते हैं, एच टू ओ। तो यहाँ से अगेन इक्विलिब्रियम डिस्टर्ब हो गया, यहाँ से एच प्लस गायब हो गया, तो इक्विलिब्रियम क्या चाहेगा, एच प्लस को बढ़ाना चाहेगा, एच प्लस को बढ़ाना चाहेगा तो एच प्लस तो कम हो गया, बढ़ाना चाहेगा तो रिएक्शन को कहाँ ले जाएगा, फॉरवर्ड डायरेक्शन में, फॉरवर्ड डायरेक्शन में ले जाएगा तो एच सी एन की कंसनट्रेशन डिक्रीज हो जाएगी, मतलब वो ज़्यादा डिसोसिएट होने लगेगा, ज़्यादा डिसोसिएट होने लगेगा तो उसका अल्फा क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, तो इसमें एच प्लस और ओ एच माइनस आयन मिलके क्या बना लेते हैं, एच टू ओ, और एच टू ओ बनाने की वजह से एच प्लस आयन की कंसनट्रेशन कम हो जाती है, रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाती है, एच सी एन की कंसनट्रेशन डिक्रीज हो जाती है, जिससे अल्फा जो है वीक इलेक्ट्रोलाइट का क्या हो जाता है, इंक्रीज। ओके स्टूडेंट्स, तो I hope आपको आज का लेक्चर मेरा समझ में आ गया होगा। इसके आगे का वीडियो में हम आगे का लेक्चर कंप्लीट करेंगे। Okay students, thank you.